तीन राजों में कॉंग्रस की जीत की लहर सोलन में भी देखने को मिली इस मौके पर कॉंग्रस कारिकरताओं ने अपनी खुशी जाहिर करते हुए सोलन की माल रोड पर एकत्री थोकर मिठाई बांटी और ढोल नगाडों की थाप पर खुब जशन मनाया वहीं भासपा कारिकर का जोश आज दुग ना हो गया है इस पारे में कॉंग्रस परदेश प्रवक्ता जग्मोहन मनोतरा जिला अद्धिक्ष राहुल ठाकुर और जिला प्रवक्ता मुकेश शर्मा ने कहा कि भासपा की उल्टे इंती शुरू हो गई है तीन राज्यों में कॉंग्रस को मिली जी प्रवक्ता को दिखाये थी उसकी हकीकत उने पता चल चुकी है इसलिए उन्होंने भासपा को पूरी तरह से नकार दिया है उन्होंने कहा कि 2019 का कॉंग्रस ने ट्रेलर जारी कर दिया है और जल्दी फिलम बेरलेस होगी और मोधी लहर का खात्मा होगा हिंदुस्तान के लोगों ने आज ये जो चुनाव परिनाम आ रहे हैं ये ना केवल उनी ही राज्यों की बात है पूरे देश की जनता ये बात समझ चुकी है कि भारती जनता बाटी जुमले बाजी में ही रही और इन्होंने चार वर्ष में तक हिंदुस्तान में किसी भी परकार का काम नहीं किया आज राजस्तान च्छतिस घड़ और मद्य परदेश के लोगों ने इस बात को बता दिया कि ये जुमले बाजी हिंदुस्तान बरदाश्ट नहीं करेगा और ये तो दो हजार उन्नीस का ट्रेलर है अब मोधी सरकार के गिंती के दिन रह गए हैं तरह से तीन राजियों में कांगरेस की भारी जीत हुई है उस से मानीनिय मोधी जी की जो लहर थी वो पूरी तरह से खतम हो चुकी है और अब लगता है कि लोगसवा चुनाओं में कांगरेस पार्टी भारी मतों से अपनी सरकार बनाएगी आज जूट के उपर सचाही की बहुत बड़ी जीत हुई है और मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो लोग भरत को कॉंग्रेक्श मुक्त बनाने की बात करते थे आज उनके उपर ये बहुत करारा तमाचा उनके मुपे लगा कोगों को आज बीजेपी की करनी और कत्री का पूरण रूप से आज पत्रा लग चुका है और उन्होंने अपना मन जो है वो इस गौवर्मन्न को उखाडने के लिए बना दिया गया है और पूरण विश्वास के साथ मैं कहना चाहता हूं कि 2019 का ये ट्रेलर जो है बाजपा को आज दिखा दिया गया है और इसी को कायम रखते हुए पूरी पिक्चर जो है 2019 में प्रदेश की जो जनता है वो इनके सामने रखेगी